नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार आपका फिर आपके अपने चैनल RAMSHREE STUDY POINT पर। मेरा नाम है जितेंद्र यादव और हम Alligation कर रहे हैं। इससे पहले Alligation का बहुत कुछ मैंने आपको पढ़ा दिया, हर टाइप के क्वेश्चंस मैंने आपको करा दिए हैं। आज ये लास्ट पार्ट है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट हो जाए। मेरी कोई भी क्लास आएगी आपको क्या मिल जाएगा, इसका अपडेट मिल जाएगा। और अगर आप अपनी मैथ्स को बिल्कुल जीरो से सीखना चाहते हैं, एडवांस तक करना चाहते हैं, तो मैंने बहुत सारे chapter कंप्लीट करा दिए हैं, आप सारी क्लासेस देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और देखते हैं कि और कैसे क्वेश्चंस आते हैं। तो देखो, आपने कुछ क्वेश्चंस पढ़े होंगे जनसंख्या पर बेस्ड, तो आज हम उन क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं कि जनसंख्या पर बेस्ड क्वेश्चंस में हम Alligation कैसे यूज करते हैं। तो देखिए, जैसे हमें पहला question दिया हुआ है कि एक निश्चित वर्ष में एक कस्बे की जनसंख्या पैंतालीस हजार थी। देखो, हमें पता है कि जनसंख्या कितनी है, आपने कहा पैंतालीस हजार है। तो हमें ये पता चल गया कि एक कस्बा है जिसकी जनसंख्या कितनी है, आपने कहा पैंतालीस हजार है, जिसमें आपको पता है दो ही जेंडर होते हैं, एक मेल और एक फीमेल। तो हमसे question में बोला हुआ है कि अगले वर्ष, अगले वर्ष पुरुषों की जनसंख्या में पाँच परसेंट <clears throat> और महिलाओं में आठ परसेंट। तो जो मेल हैं वो पाँच परसेंट की दर से और जो फीमेल हैं वो आठ परसेंट की दर से क्या हो रही हैं, आपने कहा फीमेल आठ परसेंट की दर से बढ़ रही हैं। तो हमसे बोला है question में कि और कुल जनसंख्या बढ़कर अड़तालीस हो गई, अड़तालीस हजार हो गई। मतलब आपको पता है कि जनसंख्या कितनी हो गई, आपने कहा अड़तालीस हजार हो गई एक साल के बाद। कब? जब पुरुष पाँच परसेंट की दर से और महिलाएं आठ परसेंट की दर से बढ़ती हैं तो कस्बे की जनसंख्या पैंतालीस हजार ना होकर अब कितनी हो जाती है, आपने कहा अड़तालीस हजार। तो देखो, हमें Alligation के लिए क्या पता होना चाहिए कि महिलाएं और जो पुरुष हैं वो मिलकर एक्चुअल में कितना बढ़ रहे हैं, कितनी रेट से वो बढ़ रहे हैं। तो बस हमने वही निकालना है। आप बताओ पैंतालीस से कितने हो गए, आपने कहा अड़तालीस, तो तीन हजार आपकी जनसंख्या बढ़ गई। और ये जो तीन हजार बढ़ी है जनसंख्या वो कितने से बढ़ी है, आपने कहा वो बढ़ी है पैंतालीस हजार से, है ना। कितने से? पैंतालीस हजार से। हम परसेंटेज पे काम कर रहे हैं। आप ऐसे भी कर सकते हैं इस question को कि अगर पैंतालीस हजार थे, पुरुष पाँच परसेंट की दर से बढ़ गए, तो आप पुरुषों की जनसंख्या निकाल लो, महिलाओं की निकाल लो और फिर रख लो, और फिर आपको बीच में तीन हजार रखना पड़ेगा। तो हम परसेंटेज पे काम कर लेते हैं। तो आपको पता है कि गुणा सौ है ना, तो अगर हम इस तीन जीरो से इन तीन जीरो को काट दें तो आप जानते हैं तीन से ये पंद्रह बार में कटेगा और पाँच से काटे तो पाँच तिया पंद्रह और पाँच दूनी दस, तो हो जाएगा आपका बीस बटे तीन प्रतिशत। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि वो ओवरऑल उस गांव की जो जनसंख्या है वो बीस बटे तीन प्रतिशत की दर से बढ़ रही है। अब आपको पता है कि यहाँ पर हम बीस बटे तीन प्रतिशत यही तो लिखते हैं। तो अब देखो फ्रैक्शन में घटाना में थोड़ा हार्ड लगेगा, इससे अच्छा हम यहाँ तीन की मल्टीप्लाई और यहाँ पर भी तीन की क्या कर लें, मल्टीप्लाई कर ले, तो हमें क्या होगा पता चल जाएगा कि बिना फ्रैक्शन के ये क्या बनेगा। तो देखो पाँच तिया पंद्रह, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जो पुरुष होंगे वो पंद्रह परसेंट से बढ़ रहे होंगे और आठ तिया चौबीस। जो महिलाएं हैं वो कितने से बढ़ रही होंगी, आपने कहा चौबीस से। ओवरऑल जनसंख्या बीस प्रतिशत की दर से बढ़ रही होगी। तो बस हमें इस question में यही तो पता ना था कि पुरुष और महिला और ओवरऑल उन दोनों को मिलाकर किस दर से वो बढ़ रहे हैं। तो बस अब इनका जो अंतर करेंगे अगर एम Alligation के हिसाब से तो क्या आएगा वो? वो आएगा महिलाओं और पुरुषों का अनुपात। तो अगर आप बीस में से पंद्रह घटाएँगे तो आपका कितना आ जाएगा? पांच और इधर चार। तो हम ये कह सकते हैं कि महिलाएं और जो पुरुष होंगे वो किस अनुपात में होंगे? चार और पांच के अनुपात में होंगे। तो हमसे question में यही तो पूछा है कि तो शहर में पुरुषों और महिलाओं की संख्या का अनुपात क्या होगा। तो आप कह सकते हैं कि मेल कितने होंगे? फोर, फीमेल्स कितनी होंगी? फाइव। अगर टोटल उस कस्बे में नौ लोग होते, अगर नौ ना होकर अब पैंतालीस की बात करेगा तो हम वैसे भी निकाल सकते हैं कि नौ पंजे पैंतालीस तो बीस हजार आपके मेल हो जाएंगे और पच्चीस हजार आपकी क्या हो जाएंगी? फीमेल्स हो जाएंगी। तो देखो हमारे हिसाब से भी उस question को और आगे बढ़ाया जा सकता है कि भाई अगर ये नौ है तो आपको पता है कि पांच महिलाएं होंगी उसमें से और चार पुरुष होंगे। नौ ना होकर ये कितने आपने कहा ये तो पैंतालीस हजार है। अगर ये पैंतालीस हजार है तो नौ पंजे पैंतालीस, तो ये कितना हो जाएगा? पाँच हजार गुना, तो आप जानते हैं पाँच चौक बीस, तो ये कितना हो जाएगा? आपने कहा भाई बीस हजार हो जाएगा। और ये कितना हो जाएगा? पाँच पंजे पच्चीस, तो ये हो जाएंगे पच्चीस हजार। तो महिलाएं पच्चीस हजार और पुरुष कितने होंगे? आपने कहा पुरुष होंगे बीस हजार। तो हम जनसंख्या भी निकाल सकते हैं अलग अलग सेपरेटली और हम अनुपात तो निकाल ही पाएंगे। तो अगर आप देखो इसका अनुपात करोगे तो चार और पांच का अनुपात आएगा। इस question में हमसे सिर्फ अनुपात पूछा है, आगे question को वो बढ़ा सकता है कि ये बीस हजार और पच्चीस हजार भी आपको बताने के लिए बोल दे। तो देखो कुछ नहीं है question में, बस आपको क्या करना है, थोड़ा सा अपना क्लियर करना है। ये रफ वर्क था, ये पूरा रफ वर्क है, बस आपका काम थोड़ा सा ही है, ज्यादा लेंथी question है नहीं। Alligation बहुत ईजी होता है तो आप आसानी से उसको कर सकते हैं। तो अगला question हम और ले लेते हैं। बोला एक कस्बे की जनसंख्या छियानवे हजार थी। अगर जनसंख्या छियानवे हजार थी तो आपको पता चल गया कि ओवरऑल मेल और फीमेल सब मिलाकर छियानवे हजार उसमें लोग रहते हैं उस गांव में। बोला एक साल में पुरुषों की आबादी आठ परसेंट की वृद्धि होती है, तो एक साल में पुरुष जो है वो मेल जो है वो आठ परसेंट की दर से और जो फीमेल्स हैं वो पाँच प्रतिशत की दर से क्या हो रही हैं, बढ़ रही हैं। आगे हमसे बोला एक साल बाद उसकी जनसंख्या कितनी हो जाती है? आपने कहा एक लाख दो हजार सात सौ बीस हो जाती है। तो एक लाख दो हजार सात सौ बीस हो जाती है आपकी जनसंख्या एक साल बाद उस कस्बे की। थी कितनी? आपने कहा छियानवे हजार हो कितनी गई? आपने कहा एक लाख दो हजार सात सौ बीस हो गई। तो बस मुझे ये पता करना है कि यहाँ पर ओवरऑल जनसंख्या किस दर से बढ़ रही है। अगर मैं फीमेल्स और मेल्स यानी कि सबको मिलाकर बात करें तो किस दर से बढ़ रही है। तो अगर हम देखो इसमें से इसको घटाएंगे तो आप जानते हैं जीरो का तो जीरो आ जाएगा, ये दो भी आ जाएगा, ये सात भी आ जाएगा और बारह में से छह जाएगा तो छह, तो छह हजार सात सौ बीस क्या हो जाएगी, जनसंख्या बढ़ जा रही है एक साल में उस पूरे कस्बे की। अगर आप प्रतिशत की बात करें कि रेट क्या चल रही है बढ़ने की, तो देखो 6720 जो जनसंख्या बढ़ी किस पर है? आपने कहा छियानवे सौ, किस पर बढ़ी है? आपने कहा छियानवे हजार पर, गुणा में आ जाएगा आपका सौ प्रतिशत में बदलने के लिए। इन दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा। अब कुछ लोग बोलेंगे ये दो बार में कटेगा, नहीं, अगर आप दो बार में इसे काटेंगे तो नौ दूनी अट्ठारह ही होगा, जबकि यहाँ पर कितना है छह। तो नौ का पहाड़ा ऐसा पढ़िए जो छह या छह के आसपास आए। तो आपने कहा नौ सत्ते तिरसठ होता है, देख लेते हैं सात छिंग बयालीस, इसका मतलब ये कितनी बार में कट जाएगा सात प्रतिशत, यानी कि जो ओवरऑल जनसंख्या है वो किस दर से बढ़ रही है? आपने कहा सात परसेंट की दर से बढ़ रही है, तो बस आपको यहाँ सात परसेंट लिखना है। अगर आप अंतर करेंगे तो देखो कितना आसान हो जाएगा आपके लिए, एक और यहाँ पर कितना आ जाएगा, आपने कहा दो, यानी कि जो महिलाओं और पुरुषों की संख्या का अनुपात है वो दो और एक का अनुपात है। तो हमसे इसमें question पूछा हुआ है, तो पुरुषों की संख्या आपको बतानी है। तो देखो अगर हमारे हिसाब से तीन होते है ना, उस पूरे गांव में लोग तीन होते तो एक महिला होती और दो पुरुष होते, लेकिन लोग तीन ना होकर कितने हैं? आपने कहा ये तो छियानवे हजार है। अगर ये छियानवे हजार है तो आप इसे जब काटेंगे तो तीन तीन नौ और तीन दूनी छः, बत्तीस हजार आपका क्या आ जाएगा, एक रेशियो का मान आ जाएगा। बस आपको दो रेशियो का मान निकालना है, तो आपको क्या करना है, बत्तीस हजार की इसमें क्या करनी है गुणा, तो बत्तीस दूनी चौंसठ, यानी कि जो पुरुष होंगे वो कितने होंगे, आपने कहा चौंसठ हजार उसमें पुरुष होंगे। अगर वो महिलाएं पूछ लेता तो कितनी हो जाती, बत्तीस हजार, क्योंकि एक रेशियो का मान भी बत्तीस है, तो आपको पता चल जाता कि महिलाएं भी एक रेशियो में है, यानी कि बत्तीस हजार महिलाएं हैं। तो question को करना ज्यादा हार्ड नहीं है, बस आपको थोड़ा सा क्या करना है, अपना दिमाग इस्तेमाल करना है, आपको आ जाएगा, ज्यादा हार्ड कोई भी चीज नहीं होती। और मैथ्स तो आपकी प्रैक्टिस मांगती है, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा आप सीख पाओगे। तो अगला बोला एक आदमी के पास अस्सी हजार रुपए है, है ना, का निवेश करता है एक आदमी, तो अस्सी हजार रुपए का निवेश कर रहा है, दो जगहों पर निवेश कर रहा है। तो मान लो यहाँ पर फर्स्ट है और यहाँ पर ये सेकंड, दो जगह वो क्या कर रहा है, निवेश कर रहा है। तो हमसे बोला हुआ है कि एक आदमी दो योजनाओं में अस्सी हजार रुपए निवेश करता है, जो क्रमशः आठ परसेंट वार्षिक और छह प्रतिशत वार्षिक ब्याज प्रदान करती हैं। ये आठ परसेंट का ब्याज दे रही है इसको और ये छह परसेंट। कहने का मतलब है इस पे जितना भी इसने धन निवेश किया है उस पर ऐसे आठ परसेंट ब्याज मिल रहा है और इस पर इसे छह परसेंट का ब्याज मिल रहा है। और बोला है कि तीन साल के अंत में उसे कुल अट्ठारह हजार रुपए का ब्याज मिला। देखो भाई तीन साल लगे उसको कितना रुपए कमाने में, अट्ठारह हजार रुपए में। लेकिन आप जानते हैं कि ये मैंने वार्षिक लिखा हुआ है कि एक साल में इसको कितना ब्याज मिल रहा है, आठ परसेंट का। तो या तो आप इसको तीन साल के लिए लिख लो, आठ तिया चौबीस, छह चौक चौबीस, अच्छा दूनी बारह, छह अट्ठारह, सॉरी, तो ये चौबीस परसेंट और ये कितना हो जाएगा आपका अट्ठारह परसेंट। तो इसे ना करके हम इसी को कर लेते हैं, एक साल का निकाल लेते हैं। भाई यहाँ पर एक साल का ब्याज कितना आएगा, आपने कहा यहाँ पर आ जाएगा देखो छह हजार। तो हम एक साल पर ही बात कर लेते हैं, हम क्यों तीन साल पर जाके अपनी कैलकुलेशन को बढ़ा ले। तो मैंने कहा <clears throat> कि एक साल में छह हजार रुपए का ब्याज लग रहा है, आप देख लेते हैं रेट कि भाई अगर ओवरऑल धन पर उसे कितना मिल रहा है, क्योंकि ये जो छह हजार है एक साल पर इस पूरे पर मिल रहा है। तो आपने कहा छह हजार रुपए का ब्याज मिला, कितने रुपए पर, आपने कहा अस्सी हजार रुपए पर, है ना। गुणा में आपका कितना होता है, आपने कहा सौ होता है, कितना होता है सौ इक्वल होता है आपका आर इंटू टी, और समय हमने एक साल लिया है इसलिए टी रखा हुआ है। देखो वही फॉर्मूला है एस आई वाला, ऐसा कुछ नहीं कि अलग से S I equal P into R into T. बस हम इसे कैसे पढ़ते हैं, एस आई के बटे में पी लिख देते हैं और यहाँ पर जो बटे में हंड्रेड है वो हम इधर ले गए। तो आप इससे निकाल लो चाहे एस से निकाल लो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो आप जानते हैं इन तीन जीरो से ये तीन जीरो कट जाएगा, इससे ये ज़ीरो कट जाएगा। अगर हम इसे कितने से काट लें, दो से काट लें तो दो से ये पाँच बार में कटेगा, दो से ये चार बार में, और काट लो दो से दो दूनी चार, दो तीन छह। आप देख रहे हैं तीन पंजे पंद्रह बटे दो प्रतिशत आ गया आपका आर का मान। तो आर जो लग रही है ओवरऑल धनराशि पर वो कितनी लग रही है, पंद्रह बटे दो प्रतिशत। कहने का मतलब है अगर ये बंदा आठ परसेंट और छह परसेंट पे धन नहीं देता तो ये कितने पे दे दे, पूरा धन पंद्रह बटे दो यानी कि साढ़े सात परसेंट पे दे दे। तो अब बस हमने क्या कर लिया, यहाँ पर पंद्रह बटे दो प्रतिशत लिख लिया। अब आप क्या करो, बस इस दो को इधर गुणा कर दो, दो को इधर गुणा कर दो, फ्रैक्शन में घटाने से बचिए। तो आपने कहा आठ दूनी सोलह परसेंट यहाँ पर हो गया, छह दूनी बारह प्रतिशत यहाँ हो गया। ओवरऑल पर अब कितना हो गया, आपने कहा पंद्रह परसेंट, बस घटा लीजिए, यहाँ पर एक आ जाएगा, यहाँ पर कितना आ जाएगा तीन, यानी कि तीन और एक चार रुपया होता है इसके पास। तो ये क्या करता भाई, अगर इसके पास चार रुपए होते तो छह परसेंट पे ये एक रुपया लगाता और आठ परसेंट पे ये तीन रुपया लगाता। लेकिन पैसे कितने हैं, आपने कहा भाई पैसे तो अस्सी हजार है, अगर अस्सी हजार है तो आप जानते हैं एक रेशियो का मान कितना आ जाएगा, आपने कहा बीस हजार, चार दूनी आठ होता है तो बीस हजार। तो आपको ये बात पता चल गई, अगर एक रेशियो का मान कितना है, आपने कहा बीस हजार, तो यहाँ इसने कितना रुपया लगाया होगा, अगर आप बीस हजार की मल्टीप्लाई करेंगे तो साठ हजार, अगर इधर साठ हजार लगाया तो इधर तो बीस हजार लगाया ही है, आपको पता है एक रेशियो का मान बीस हजार है। तो देखो आपका आंसर कितने प्यार से आ जाएगा। बस आपको क्या करना है, बस थोड़ा सा समझना है कि question हम Alligation के कैसे करेंगे, कैसे हम Alligation को लगाएंगे। तो I hope आपको भी क्लियर रहा होगा। और क्वेश्चंस करते हैं आगे। तो अगला जो question है हमारे पास वो ये है कि एक आदमी दो योजनाओं पर एक लाख पचास हजार रुपए का निवेश करता है। तो देखो एक लाख पचास हजार रुपए क्या कर रहा है, वो निवेश कर रहा है दो योजनाओं पर, ये पहली है और ये दूसरी आपकी योजना है। तो उसने बोला वो हमसे question में कि जो क्रमशः दस प्रतिशत और सात प्रतिशत इसे ब्याज देती है सालाना। तो यहाँ पर दस प्रतिशत इसको ब्याज मिल रहा है और यहाँ पर आपने कहा सात प्रतिशत इसको ब्याज मिल रहा है। आगे question में हमसे क्या बोला हुआ है, बोला तीन साल के अंत में उसे छत्तीस हजार रुपए का ब्याज प्राप्त होता है। तो सात प्रतिशत पर कितना धन इसने निवेश किया, तो इसे कितना ब्याज मिला तीन साल में, आपने कहा छत्तीस हजार। तो आपको पता है जब ये वार्षिक है तो हम वार्षिक ब्याज की बात करेंगे। एक साल में ब्याज कितना मिलेगा, आपने कहा बारह हजार। तो आपको पता है अगर मैं रेट निकालूं कि ओवरऑल धन पर ही तो इसे बारह हजार रुपये ब्याज मिल रहा है, क्योंकि इस पर और इस पर कंबाइन करके इसको बारह हजार रुपये मिले हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक पर मिले हैं। तो अगर हम रेट निकालें तो देखो बारह हजार रुपये कितने पर, आपने कहा एक लाख पचास हजार पर, गुणा आपका सौ इक्वल आ जाएगा आर इंटू टी। तो आप जानिए आर टी तो वन है, तो देखिए चार जीरो से दो जीरो ये कट जाएंगे, दो जीरो ये कट जाएंगे, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस। आर का मान कितना आ गया, आपने कहा आठ परसेंट। मैं ये कह सकता हूं कि वो अगर दस परसेंट और साठ परसेंट पे दो जगह दे रहा है, उसकी जगह वो क्या करता है एक लाख पचास हजार अगर आठ परसेंट पे दे देता ना तो उसको छत्तीस हजार रुपये मिल जाते। कितने साल में, तीन साल में। तो मैंने कहा कि ओवरऑल उसने कितना धन दिया है, आठ परसेंट पे दिया हुआ है, तो बस घटाइए, यहाँ पर दो आ जाएगा, यहाँ पर कितना आ जाएगा, आपने कहा एक, यानी कि धन कितना दिया होगा, अगर सात परसेंट पे वो दो रुपया देगा तो दस परसेंट पे एक रुपया देगा, यानी कि अगर धन तीन होता तब, लेकिन धन कितना है, आपने कहा एक लाख पचास हजार है, धन है आपका एक लाख पचास हजार। अगर आप भाग करेंगे तो तीन पंजे पंद्रह, पचास हजार आपका यहाँ पर आ जाएगा। हमसे पूछा है सात परसेंट पर, तो सात परसेंट पे आप जानते हैं कितना हो जाएगा, पांच दूनी दस, आपका हो जाएगा एक लाख, कितना जीरो चार यहाँ पर आएगा आपका पांच, तो एक लाख आपका क्या हो जाएगा, सात परसेंट पे उसने लगाया होगा। बाकी का आप जानते ही हैं पचास हजार किस पे लगा दिया होगा, फिर इस वाले पर उसने लगाया होगा। तो बस देखो कितना सिंपल है, बस आपको क्या करना है, ये देखो सब रफ काम है, इतना आपको नहीं करना पड़ेगा अगर आप प्रैक्टिस में होंगे, क्योंकि ये मैं आपको हर चीज बता रहा हूँ कि आपको ऐसे काटने की जरूरत है। आपको नहीं पता तीन साल में अगर जैसे छत्तीस हजार रुपये मिल रहे हैं तो एक साल में आपको सिर्फ बारह हजार रुपये मिलेंगे, तो रेट निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, रफ काम था। बस आपको क्या था, इतना सा question करना था, तो सभी कर लेंगे, अब कोई दिक्कत नहीं होगी। तो चलिए और क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला question हमारे पास है कि लाला ने अरुण और भाटिया को आठ प्रतिशत और पांच प्रतिशत है ना के आधार पर कुछ पैसे उधार दिए हैं। तो अरुण को पांच परसेंट पर और भाटिया को आठ परसेंट पर। तो हमें ये पता चल गया कि लाला है उसने अरुण को पांच परसेंट पर और भाटिया को आठ परसेंट पर कुछ धन दिया हुआ है। तो ये भाटिया है, अगर ये भाटिया बंदा है इसको आठ परसेंट पे दिया गया है, ठीक है। तो कोई लाला था भाई, उसने दो लोगों को, एक लाला मान लो ये इसको दिया और एक धन इसको दिया, इसको कितने पर दिया, पांच परसेंट पर, इसको आठ परसेंट पे धन उधार दे दिया है। तो हमसे question में बोला हुआ है वर्ष के अंत में वह छह प्रतिशत वार्षिक दर की है ना दर से ब्याज अर्जित करता है, मतलब छह प्रतिशत वार्षिक उसको क्या होता है ब्याज, इसको और इसको देने के बाद उसको सालाना सिर्फ छह परसेंट का ही ब्याज मिल रहा है, तो ओवरऑल धनराशि पर उसको छह परसेंट मिल रहा है। तो उन्होंने बोला है कि वह अनुपात ज्ञात करो जिसमें उसने अरुण और भाटिया को धन दिया हुआ है। तो आप कर लो, आप इसमें से घटा लो, एक आएगा, यहाँ घटा लोगे तो दो, तो दो रेशियो एक के उसमें उसने क्या किया होगा, धन को बांटा होगा। कितना सिंपल question है, उसने अरुण को पांच परसेंट पर दिया, भाटिया को आठ परसेंट पे दिया, लेकिन उसे ओवरऑल जो इनकम हो रही है वो सिर्फ छह परसेंट की हो रही है। बीच में रखते हैं, आपको पता है, और जैसे ही हम रेशियो करते हैं यानी कि Alligation लगाते हैं तो ये भाटिया का धन आता है और ये अरुण का धन आता है। तो हमें यहाँ ये निकालना पॉसिबल नहीं है कि इसने एक्चुअल में इसको कितना धन दिया। क्यों नहीं निकाल सकते, क्योंकि हमें ये नहीं पता ना कि इसने ओवरऑल धन इनको कितना दिया हुआ है। तो बस हम इतना ही कर सकते हैं रेशियो की बात, इनका रेशियो हमेशा दो और एक का ही रहेगा। तो I hope आपको ये क्लियर रहा होगा और इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं आई होगी। तो और question देखते हैं। बोला है कि बारह हजार पांच सौ विद्यार्थियों ने एक परीक्षा में सम्मिलित हुए, है ना, पचास प्रतिशत लड़के और सत्तर प्रतिशत लड़कियां परीक्षा में उत्तीर्ण रहीं। तो बारह हजार पांच सौ विद्यार्थियों ने एक परीक्षा दी जिसमें बॉयज और गर्ल्स का जो रेशियो है ये पचास परसेंट पास हुए और ये सत्तर परसेंट पास हुए, ठीक है, बाकी सब फेल हो गए। बॉयज तो वैसे भी अनुपात यहाँ कम रहता है और रियल में भी बॉयज कम का ही अनुपात उनका रहता है। तो आगे हमसे बोला हुआ है कि अगर हम ओवरऑल बच्चों की बात करें तो साठ परसेंट पास हो रहे हैं, तो आपको पता चल गया कि ओवरऑल साठ परसेंट पास हो रहे हैं। तो हमसे पूछा है question में कि कितनी लड़कियों ने परीक्षा दी यानी कि सम्मिलित हुई। तो आप देख रहे हैं कि अगर हम इसका अनुपात करें तब भी दस, इधर से घटाएं तब भी दस, यानी कि एक रेशियो एक के बराबर में परीक्षा जो बच्चे थे वो थे। अब देखो यहाँ पर ना ये पास वालों का नहीं आता है, ये आता है ओवरऑल कि अगर दो बच्चे होते इस स्कूल में ना, दो, तो उसमें से एक लड़की है, एक लड़का, यानी कि लड़का लड़की बराबर है, तो बराबर है, दो की वैल्यू आपके पास कितनी है बारह हजार पाँच सौ। अगर हम एक की बात करेंगे तो आधा, तो छह हजार दो सौ पचास। तो गर्ल्स भी कितनी होंगी, आपने कहा छह हजार दो सौ पचास, और बॉयज भी कितने होंगे, छह हजार दो सौ पचास क्यों होंगे, क्योंकि भाई दोनों बराबर हैं, एक एक रेशियो का इनका क्या आ रहा है, अनुपात आ रहा है, तो आधा आधा बांट दो। आपको पता है कि एक और एक का मतलब है बराबर, तो ये टोटल मिलाकर है लड़का और लड़की, तो 6250 और 6250 बॉयज और गर्ल्स का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो देखो कितना सिंपल है, आप आसानी से इसको कर पाएंगे। तो अगला जो question है हमारे पास वो ये है कि दो अलग-अलग दवाओं में अल्कोहल की मात्रा का अनुपात, मात्रा क्रमशः 1.5% और 3.5% है। तो देखो ए और बी दो दवाएं हैं, इसमें 1.5 प्रतिशत है और इसमें आपने कहा 3.5 परसेंट क्या है, अल्कोहल है। जैसे मान लो दो दवाओं को हमें ना मिलाना है, ए वाली इसमें मिलानी है और बी वाली भी इसमें मिलानी है, तो हमें इसमें जो मात्रा बनानी है वो बनानी है दो परसेंट की। उसने बोला है कि इस अनुपात में मिलाया जाए ताकि मिश्रण में, है ना, मिलाया जाए ताकि प्राप्त मिश्रण में अल्कोहल की मात्रा दो प्रतिशत हो जाए। मैंने इसको और इसको मिलाया तो मुझे इसमें कितना चाहिए, आपने कहा दो प्रतिशत अल्कोहल चाहिए, तो ओवरऑल तो चाहिए दो परसेंट, तो बस दो परसेंट आपको क्या रखना है बीच में, इधर अंतर करेंगे तो पॉइंट फाइव का आएगा, आएगा नहीं आएगा, एक बार इसमें से इसको घटाते तो एक बार इसमें से इसका घटाएंगे तो वन पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो देखो पॉइंट से तो पॉइंट हट जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, यानी कि थ्री रेशियो वन का रेशियो आपका आंसर आएगा। कहने का मतलब यहाँ पर यह हुआ कि जिसमें 3.5 परसेंट अल्कोहल है वो मुझे एक लीटर मिलानी पड़ेगी और जिसमें 1.5 परसेंट अल्कोहल है वो मुझे तीन लीटर मिलानी पड़ेगी, तब जाकर कहीं ओवरऑल जो ये मिश्रण होगा इसमें कितनी परसेंट बनेगी, आपने कहा दो परसेंट अल्कोहल वाली दवाई बनेगी। तो देखो कितना सिंपल है question को करना, बस आपको क्या करना, थोड़ा सा समझना है, Alligation लगाने की जरूरत है। अब देखो एक question मैंने आपके लिए रखा है मिश्रण का। मिश्रण एक अलग टॉपिक है, मैं पढ़ा दूंगा, Alligation के साथ ही पढ़ लेते हैं वैसे तो, पर मैंने सोचा कि पहले क्यों ना मैं आपको Alligation सिखा दूं कि Alligation के कैसे question इस पर अप्लाई होते हैं। तो अगला question बोला हुआ है कि पांच लीटर चीनी के मिश्रण में साठ छह परसेंट चीनी है। देखो पांच लीटर मिश्रण है, इसमें छह परसेंट चीनी है। बोला है कि एक लीटर पानी भाप बनकर उड़ गया है ना, तो भाप बनकर अगर एक लीटर उड़ गया तो अब पानी कितने, मिश्रण कितना बचा, आपने कहा चार लीटर। तो हमसे पूछा कि इस मिश्रण में चीनी का परसेंटेज क्या होगा, यानी कि चीनी कितने प्रतिशत होगी। तो हमने कहा भाई एक्स प्रतिशत होगी मान लो। अब आप एक बार को बात बताओ कि क्या किसी मिश्रण में से चीनी भाप बनकर उड़ सकती है, आपने कहा नहीं उड़ सकती। कहने का मतलब यह है जितनी चीनी यहाँ पर है उतनी ही चीनी यहाँ पर है। एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे आपने मान लो चाय बनाई, अगर आपने इसमें चाय बनाई एक कप में, तो जितनी देर आप ज्यादा इसको उबालेंगे, है ना, जितनी देर ज्यादा आप इसको उबालेंगे चीनी की मात्रा उतनी ज्यादा इसमें बढ़ती जाएगी। जैसे आपने पहले मान लो दो कप चाय बनाई है ना, दो कप चाय बनाई और तीन चम्मच इसमें क्या डाली है आपने, चीनी डाली है। तो दो कप चाय में अगर आपने तीन डाली और आप बाद में उबालते जा रहे हो उबालते जा रहे एक ही कप चाय बच रही है इसमें। तो अभी भी एक कप चाय में भी ना तीन चम्मच ही आपकी क्या है, आपका तीन चम्मच ही इसमें क्या है, चीनी है, यानी कि चीनी कभी नहीं उड़ती। तो कहने का मतलब यह है कि जितनी चीनी इसमें इधर होगी उतनी ही चीनी इधर होगी। तो पांच लीटर मिश्रण में छह परसेंट चीनी है, तो मैंने कहा भाई ये चीनी की मात्रा है, तो बराबर चार परसेंट में एक्स प्रतिशत चीनी है, तो बस इस परसेंट से ये परसेंट खत्म हो जाएगा, पांच छिंग तीस और बटे में चार बराबर एक्स। तो आप जानते हैं एक्स का मान कितना आएगा, आपने कहा साढ़े सात परसेंट होगा। इसका मतलब इस वाले में साढ़े सात परसेंट आपकी क्या है, चीनी है। कब, जब एक लीटर पानी उड़ जाता है। तो I hope आपको ये क्लास समझ में आई होगी और बहुत अच्छे क्वेश्चंस हमने किए हैं, और कल मैं प्रैक्टिस में आपके लिए कुछ और अच्छे क्वेश्चंस लाऊंगा, उनको जरूर करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, सब्सक्राइब करवा देना और खुद भी कर लेना, और ऐसे ही अच्छे क्वेश्चंस पढ़ने के लिए हमसे जुड़ जाएं ताकि, और अगर आप देखेंगे तो आने वाले समय में ग्रुप डी, रेलवे है ना, और ssc gd का जो एनटीपीसी का भी रह गया है वो भी है, जीडी भी है, यूपी पुलिस एसआई का भी एग्जाम है, chsl भी पोस्टपोन्ड हो गया है वो भी है। तो ये सबके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। हम लगभग लगभग बारह चाहे तेरह chapter कंप्लीट कर चुके हैं, आप सबको देखकर अपना रिवाइज फिर से कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।